प्रिय विद्यार्थियों, बिल्कुल ही एक नए वीडियो में आप सभी को स्वागत करता हूँ। और यह जो वीडियो है कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए है, विषय है हिंदी। और हिंदी में मैं आप लोगों के लिए उपन्यास को लेकर आया हूँ जो है गबन, और जिसके लेखक है मुंशी प्रेमचंद जी। इनको कलम का सिपाही भी बोला जाता है। तो आपको करना क्या है कि सबसे पहले वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके बताना है कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। और साथ ही साथ मैं हिंदी का आपका लगभग 95% सिलेबस पूरा कर चुका हूँ। यदि आप वो नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जिसका नाम लिखा हुआ है W B class eleven Hindi semester two. और सबसे अच्छी बात यह है ना कि मैं आप लोग को सेकेंड सेमेस्टर को ध्यान में रखकर, जो आपके सेकेंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम पैटर्न है, जो मार्क्स है, उसको ध्यान में रखकर ये सारे स्टडी मटेरियल को बनाया हूँ। यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा whatsApp नंबर दिया गया है, वहाँ से जुड़कर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन पर आपको पीडीएफ ज़रूर प्रोवाइड किया जाएगा। अभी मेरे पास कंप्लीट हिंदी का पीडीएफ मिल जाएगा, आपको कंप्लीट हिस्ट्री का पीडीएफ मिल जाएगा, आपको और भी बहुत सारे सब्जेक्ट का पीडीएफ मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, लेकिन वो कंप्लीट नहीं है, थोड़ा-थोड़ा अनकम्प्लीट है। टेन डेज के अंदर वो भी सारे कंप्लीट हो जाएँगे। तो इसमें मैं आप लोग के इस वीडियो में गबन के जो पैंतीस से लेकर पचास तक जो है आपका अध्याय, इसमें मैं पंद्रह क्वेश्चन को अभी डिस्कस करने वाला हूँ। कितने क्वेश्चन को? पंद्रह क्वेश्चन को मैं डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए, हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? देवी दीन के चरित्र के मुख्य गुणों का वर्णन कीजिए, उनके व्यवहार में आए बदलावों पर चर्चा करें। तो देवी दीन एक सच्चे और निष्कपट बुजुर्ग व्यक्ति हैं जो समाज और परिवार के प्रति निष्ठा रखते हैं। उनका दिल साफ है और वह अपने रिश्तों के प्रति वफादार है। वे रमानाथ के मुकदमे के कारण बहुत तनाव में थे, जो उनके चेहरे और व्यवहार में साफ दिखाई देता है। आमतौर पर जो व्यक्ति प्रसन्नचित्त रहते थे वे अब चिंता और परेशानी में डूबे हुए हैं। उन्होंने चाय की दुकान बंद कर दी और रमानाथ के गवाह बनने के दौरान तीन दिन तक कुछ नहीं खाया या सोया। उनके अंदर समाज के अन्याय के प्रति क्रोध भी देखा जाता है, जब वे कहते हैं कि अपने मतलब के लिए जो दूसरों का गला काटे उसको जहर दे देना भी पाप नहीं है। यह बताता है कि उन्होंने दुनिया के स्वार्थी स्वभाव को समझ लिया है।
इसके अलावा देवीदीन में अब भी एक साधारण बुजुर्ग की दयालुता और परिवार के प्रति समर्पण दिखता है, जैसे वे गोपी और उसकी पत्नी के लिए सुविधाएँ जुटाते हैं। आगे देखिए कि जालपा के दृष्टिकोण से सरकारी गवाह बनने का क्या महत्व है, वह इस मामले को किस तरह से देखती है। तो जालपा सरकारी गवाह बनने के महत्व और उसके पीछे की सामाजिक निंदा को भली भांति समझती है। समाज में सरकारी गवाहों की प्रतिष्ठा अच्छी नहीं मानी जाती, क्योंकि उन्हें विश्वासघाती के रूप में देखा जाता है। जालपा मानती है कि यदि कोई व्यक्ति अपने किए हुए पापों का पर्दा हटाकर सत्य को उजागर करता है तो वह सज्जन हो सकता है, लेकिन यदि कोई स्वार्थ और डर के कारण अपने साथियों को धोखा देता है तो वह कायर और पतित कहलाता है। जालपा यह नहीं मान पाती कि रमानाथ ने सिर्फ अपने प्राण बचाने के लिए सरकारी गवाह बनने का फैसला किया। वह इस फैसले के पीछे के कारणों को समझने की कोशिश कर रही है और उसे यकीन नहीं होता कि रमा ने केवल डर के कारण ऐसा कदम उठाया होगा। उसकी दृष्टि में रमा का यह कदम समाज में उनकी प्रतिष्ठा के लिए घात घातक है। आगे जग्गो और देवीदीन के बीच के संवाद में नारी की भूमिका पर क्या प्रकाश डाला गया है? तो जग्गो और देवीदीन के बीच का संवाद नारी की भूमिका और उसके कार्यों पर गहरा संकेत देता है। जग्गो एक परिपक्व और समझदार महिला है जो अपने पति देवीदीन की चिंता और थकान को समझती है और उसका समाधान करने का प्रयास करती है। जब देवीदीन मकान और तनाव में होता है तो जग्गो उसकी सेवा करती है, चिलम रखने की पेशकश करती है और उसे जलपान के लिए प्रेरित करती है। इससे यह स्पष्ट होता है कि जग्गो परिवार की देखभाल करने वाली और संयमित महिला है जो अपने पति की भलाई को प्राथमिकता देती है। इसके अलावा जब गोपी और उसकी पत्नी आते हैं तो जग्गो तुरंत उनके स्वभाव की तैयारी करती है, घर साफ करती है और खुद भी सज धज कर तैयार होती है। इससे यह सिद्ध होता है कि जग्गो सामाजिक नियमों और मान्यताओं का भी आदर करती है और अतिथियों का स्वागत पूरी आत्मीयता से करती है। यह संवाद नारी की देखभाल, सहनशीलता और परिवार के प्रति समर्पण को दर्शाता है। आगे, रामनाथ का सरकारी गवाह बनना किस प्रकार समाज और उनके परिवार को प्रभावित करता है? तो रामनाथ का सरकारी गवाह बनना उनके परिवार और समाज दोनों पर गहरा प्रभाव डालता है। परिवार के लोग विशेष रूप से देवी दीन और जालपा इस खबर से बेहद निराश और चिंतित हो जाते हैं। देवी दीन इस बात को लेकर क्रोधित है कि रमानाथ ने पंद्रह बेगुनाहों को फंसा दिया और कई लोगों को फांसी की सजा हो सकती है। यह उनके मन में रमानाथ के प्रति निराशा और दुख उत्पन्न करता है। जालपा इस बात को लेकर अत्यधिक आहत होती है कि रमानाथ ने सरकारी गवाह बनने का फैसला किया, क्योंकि यह समाज में अपमानजनक माना जाता है। जालपा मानती है कि सरकारी गवाह बनने का मतलब है कि व्यक्तित्व व्यक्ति ने अपने साथियों के साथ धोखा किया और यह समाज में घृणा का कारण बनता है। इस निर्णय के चलते परिवार पर सामाजिक निंदा का साया मंडराने लगता है और रमानाथ का यह कदम परिवार के लिए एक शर्मिंदगी का कारण बन जाता है। आगे, इस पाठ में वर्णित घटनाओं के आधार पर सामाजिक न्याय और अन्याय पर अपने विचार व्यक्त करें। तो इस पाठ में सामाजिक न्याय और अन्याय के कई पहलुओं पर चर्चा की गई है। रमानाथ का सरकारी गवाह बनना और देवी दीन की प्रतिक्रिया से यह स्पष्ट होता है कि समाज में न्याय का मतलब केवल क्या है? समाज में न्याय का मतलब केवल कानून का पालन करना नहीं है, बल्कि उसमें नैतिक और सच्चाई की भी बड़ी भूमिका होती है। रमानाथ ने अपने स्वार्थ और डर के कारण सरकारी गवाह बनकर अन्य लोगों को फंसा दिया, जिससे कई निर्दोष लोगों को फांसी या लंबी सजा हो सकती है। यह एक प्रकार का सामाजिक अन्याय है, क्योंकि जिन लोगों ने कोई अपराध नहीं किया है उन्हें भी सजा भुगतनी पड़ेगी। और दूसरी ओर देवी दीन जैसे लोग जो नैतिक रूप से सही है, इस न्याय के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। सामाजिक न्याय का आधार सच्चाई और निष्पक्षता और है। जब और जब किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व लाभ के लिए अन्याय किया जाता है तो यह पूरे समाज के लिए हानिकारक साबित होता है। अगला देखिए प्रश्न, रमानाथ के जीवन में राजसी भोग विलास के अनुभव का उसके मानसिक और नैतिक विकास पर क्या प्रभाव पड़ा? तो रमानाथ का जीवन जो पहले पुलिस के भय और छिप कर रहने तक सीमित था, अचानक बदल जाता है जब उसे राजसी भोग विलास का अनुभव होता है। सुंदर बंगले, चौकीदारों, मोटर, कश्मीरी बावर्ची और बड़े अफसरों के साथ उठने बैठने से वह एक उच्च वर्ग के जीवन का हिस्सा बन जाता है। इस विलासिता ने उसकी विवेक बुद्धि को सम्मोहित कर दिया और उसे यह सोचने का अवसर नहीं मिलता कि वह क्या कर रहा है। उसे अपने कार्यों से बेगुनाहों का खून बहाने का भी आभास नहीं होता, क्योंकि उसे हमेशा किसी न किसी मनोरंजन में व्यस्त रखा जाता है। इस भोग विलास में डूबने के कारण रमानाथ के नैतिक मूल्यों का ह्रास होता है। वह इस जीवन को ही अपने उद्देश्य की पूर्ति मान लेता है और खुद को एक नए बेहतर जीवन की ओर जाते हुए देखता है, जिसमें कठोर संयम और उच्च आदर्श होंगे। परंतु यह मात्र एक भ्रांति थी, क्योंकि जब भी नए प्रलोभन सामने आते हैं उसका संकल्प कमजोर हो जाता है। इस प्रकार विलासिता ने उसके मानसिक और नैतिक विकास का नकारात्मक प्रभाव डाला और उसे अपनी वास्तविकता से भटकने पर मजबूर कर दिया। आगे, रमानाथ की जलपा से मुलाकात की घटना और उसके बाद उसकी मनोदशा में क्या परिवर्तन हुआ? तो रमानाथ की जलपा से मुलाकात के बाद उसकी मनोदशा में अत्यधिक परिवर्तन आता है। जब वह देवी दीन के घर से गुजरते समय जलपा को देखता है और देखता है तो वह चौंक जाता है और उसे विश्वास नहीं होता कि जलपा वहाँ कैसे आई। उसकी धड़कनें तेज हो जाती है और वह जलपा से मिलने के लिए बेचैन हो उठता है। जब उसे जलपा का पत्र मिलता है तो उसकी आत्मा पर छाए तनाव और अपराध बोध का भार हल्का हो जाता है। पत्र पढ़ने के बाद रमानाथ को अत्यधिक स्फूर्ति और आत्मविश्वास का अनुभव होता है। उसे ऐसा महसूस होता है कि उसका पुराना बोझ उतर गया है और अब वह एक नए जीवन की शुरुआत कर सकता है। वह यह सोचने लगता है कि जलपा को अब अपने साथ रखने में अब कोई बाधा नहीं होगी। इस प्रकार जलपा से मिलने की घटना ने रमानाथ के जीवन में एक सकारात्मक मोड़ लाया, जिससे उसकी मानसिक स्थिति में महत्वपूर्ण बदलाव हुए। आगे रमानाथ और पुलिस के बीच संबंधों का वर्णन करें और वे कैसे रमानाथ को नियंत्रित कर रहे हैं। रमानाथ और पुलिस के बीच का संबंध अत्यधिक जटिल है। पुलिस ने रमानाथ को अपने कब्जे में रखा और उसे लगातार विभिन्न मनोरंजन में व्यस्त रखकर उसकी मानसिकता पर प्रभाव डाला है। पुलिस जानती है कि सेशन सेशन जज निष्पक्ष है और इसीलिए रमानाथ को अपने पक्ष में बनाए रखने के लिए उसे गांव की सैर, शिकार, ग्रामोफोन और अन्य विलासिता में लिप्त रखना रखा जाता है। पुलिस के इस नियंत्रण ने रमानाथ को मानसिक रूप से बंदी बना लिया है। उसे किसी भी प्रकार का एकांत विचार करने का समय नहीं दिया जाता, जिससे वह अपने कार्यों के परिणामों पर विचार नहीं कर पाता। पुलिस की यह राजनीति रमानाथ को भोग विलास में फंसाए रखती है ताकि वह किसी भी प्रकार की नैतिक या सामाजिक चिंताओं से दूर रहे। आगे रमानाथ के चरित्र में अंतर्द्वंद और उसकी नैतिक कमजोरी का विश्लेषण करें। तो रमानाथ का चरित्र नैतिक द्वंद्व से भरा हुआ है। एक ओर वह विलासिता और भोग में डूबा हुआ है और दूसरी ओर उसे अंदर नैतिकता की आवाज़ उसे सही रास्ते पर चलने के लिए प्रेरित करती है। उसने यह ठान लिया है कि मुकदमा खत्म होते ही वह जलपा को मनाकर अपने जीवन को संयमित और आदर्श मूलक बनाएगा, परंतु वह यह भी समझता है कि नए प्रलोभन उसके संकल्प को कमजोर कर सकते हैं। रमानाथ की नैतिक कमजोरी इस बात में प्रकट होती है कि वह अपने विलासितापूर्ण जीवन का आनंद लेता है और बेगुनाहों के खून का भी उसे आभास नहीं होता है। वह मानसिक रूप से कमजोर हो जाता है और अपने कार्यों पर गंभीरता से विचार नहीं करता। जब उसे जलपा का पत्र मिलता है तब वह एक नई स्फूर्ति महसूस करता है, लेकिन फिर भी वह अपने बयान को बदलने का साहस नहीं कर पाता। इस प्रकार रमानाथ का चरित्र उसकी नैतिक कमजोरी और उसके अंतर्द्वंद को दर्शाता है। रामा रमानाथ के जीवन में जलपा की भूमिका और उसके विचारों पर प्रकाश डालिए। देखिए तो जलपा रमानाथ के जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। वह न केवल उसकी पत्नी है बल्कि उसके विचार और मानसिकता पर गवाह गहरा प्रभाव डालती है। रमानाथ जब राजसी भोग विलास में डूबा हुआ होता है, तब भी वह जलपा को अपने साथ होने की कल्पना करता है। जलपा का उसके जीवन में आना उसे अपनी जिम्मेवारियों और कर्तव्यों का आभास कराता है। जब रमानाथ जलपा को देखता है और उसका पत्र पढ़ता है तो उसे अपनी गलतियों का एहसास होता है और वह अपने जीवन को नए सिरे से जीने का संकल्प करता है। जलपा के प्रभाव से ही रमानाथ अपने नैतिक कर्तव्यों की ओर लौटने का विचार करता है और अपनी पुरानी कमजोरियों को छोड़ने का प्रयास करता है। इस प्रकार जलपा की भूमिका रमानाथ के जीवन में एक मार्गदर्शक के रूप में होती है, जो उसे सही राह पर लाने में मदद करती है। ठीक है, और इसमें मैं दस ही प्रश्न को डिस्कस कर पाया हूँ अभी। ठीक है, कुछ वक्त की कमी है तो मैं अगले वीडियो लेकर आऊँगा, इसका पार्ट टू पार्ट थ्री बना दूंगा, पार्ट फोर बना दूंगा और आप लोग को पूरे जो इस बार तिरपन अध्याय तक आने वाला है आपका गबन, वो पूरा हो जाएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।